नमस्कार, स्वागत है आपका Todayz की एक और प्रस्तुति में। आज हम जिसके संदर्भ में बात करने जा रहे हैं वो है music maestro A R Rahman. A R Rahman जो है वो इस समय जो MeToo movement चल रहा है उसको वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं, काफी विचलित भी हैं उससे, क्योंकि कई व्यक्ति जो कि इसमें फंसे हुए हैं इस समय उनके साथ AR Rahman काम कर चुके थे। कई ऐसे व्यक्ति हैं जो कि जिनके ऊपर जो है, जिन्होंने लगाया है इल्जाम दूसरों के ऊपर, जो पीड़ित हैं वो भी काफी क्लोज थे AR Rahman के। तो AR Rahman ने जो है इस संदर्भ में ट्विटर पे जाकर के उन्होंने बहुत ही डिटेल सा एक स्टेटमेंट दिया है, वक्तव्य तो दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं जो है देख रहा हूं MeToo movement को और कुछ नाम ऐसे आए हैं मेरे सामने जिन्हें देख करके मैं बुरी तरह शॉक्ड हूं, विक्टिम और प्रताड़ित करने वाले दोनों। मैं देखना चाहूंगा एक ऐसी इंडस्ट्री जो कि बहुत ज्यादा साफ है और बहुत ज्यादा इज्जत दे रही है औरतों को। बोलते हैं कि अगर विक्टिम सामने आ रहे हैं तो मेरी तरफ से उनको और शक्ति, मैं उनके साथ खड़ा हूं। उसके बाद रहमान ने कहा कि उन वो जितना भी काम करते हैं अपनी टीम के साथ, उनकी एक कोर टीम है जो उनके साथ काम करती है। उन्होंने कहा कि मेरी कोर टीम जब मेरे साथ काम करती है तो एक ऐसा माहौल बनता है जहां लोग क्रिएटिव होते हैं, जहां लोग फ्री होते हैं, जहां लोग जो है अपना बेस्ट करने के लिए बाधित होते हैं, जहां लोग इवॉल्व करते हैं, सक्सीड करते हैं और जो एक बहुत सेफ एनवायरनमेंट होता है। पद्म भूषण जीते हुए लिरिसिस्ट Vairamuthu जो हैं उन्हें एक्यूज किया गया सेक्सुअल मिसकंडक्ट का, एक नहीं कई औरतों के द्वारा, जिसमें कि चिन्मयी जो है, जो काफी पॉपुलर सिंगर हैं तमिल में, उन्होंने भी जो है आरोप लगाया है। और AR Rahman ने कहा कि हालांकि वो इस मूवमेंट को पूरी तरह सपोर्ट करते हैं और विक्टिम्स को पूरी तरह सपोर्ट करते हैं, उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। सोशल मीडिया एक बहुत अच्छा बड़ा फ्री एक प्लेटफॉर्म है जहां से विक्टिम बोल सकते हैं, लेकिन ध्यान देना है कि हमें Internet Justice System नहीं बनाना है, क्योंकि Internet Justice System का दुरुपयोग हो सकता है। इस महीने से, इसी महीने थोड़े पहले संध्या मेनन जो हैं, जो काफी जानी मानी जर्नलिस्ट हैं साउथ की, उन्होंने स्क्रीनशॉट किया था जिसमें कि एक एक्यूजर ने कहा था कि Vairamuthu ने एक औरत को एक असॉल्ट किया था। उसके सिर्फ एक दिन के बाद chinmayi sripaada, जो कि बहुत ही जानी मानी सिंगर हैं तमिल की, उन्होंने इन्हीं लिरिसिस्ट के ऊपर आरोप लगाया कि ऐसा है कि इन व्यक्ति ने मेरे साथ भी दुर्व्यवहार किया था। तो ये जो ट्विटर फिर में आए, आए दोबारा Vairamuthu, और उन्होंने कहा कि एलिगेशंस मेरे अगेंस्ट लगाए गए हैं, लेकिन ये एलिगेशंस किसी भी हालत में सच नहीं है, ये मोटिवेटेड हैं और किसी को ये हक नहीं है कि वो डिसाइड करे कि मैं अच्छा हूं या बुरा हूं। ये डिसाइड करना जो है कोर्ट का काम है और जब कोर्ट का वर्डिक्ट आएगा तो उस समय जो है हम बताएंगे कि मैं कैसा हूं। भाई कोर्ट का वर्डिक्ट यहाँ क्या होता है, बंद कमरे में किसी को आप बेइज्जत करें, बंद कमरे में किसी के साथ दुर्व्यवहार करें, तो न तो कोई आ, गवाह होता है, ना कोई तरीका होता है इस बात को सिद्ध करने का कि आपने क्या किया। तो ऐसे में कोर्ट नहीं, ऐसे में औरत की जो आंखों की हया है, औरत की जो हिम्मत है आपके सामने खड़े होने की, वही ये सिद्ध करेगी कि आप अच्छे आदमी हैं या बुरे व्यक्ति हैं। इस तरह के MeToo movement और अन्य अन्य सारे चीज़ों पर हम आपके सामने जो है अपने विचार प्रकट करते आए हैं, आपको खबरें देते आए हैं। तो आप हमारे चैनल को देखते रहें। अगर आप हमारे वीडियोस दोबारा देखना चाहते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप जो है हमारे ऐप को डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से। हमारे ऐप का नाम वहां पर भी जो है T O D E Z Todez ही है। और उसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल पर भी जाकर के आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां हम ऑलमोस्ट अपने सारे वीडियोस अपलोड करते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल का नाम भी T O D E Z Todez है। तो आप हमारे साथ जुड़े, यहाँ जुड़े और अन्य जगह पर भी जुड़े। मैं आपका धन्यवाद देता हूं। मैं हूं अनुपम सिन्हा, ये है Todez और आप हैं हमारे प्यारे दर्शक।